एक व्यक्ति संगठन में होता है उस संगठन की विचार धारा आस्ते आस्ते व्यक्ति के अंदर घुस्ती रहती है तो कॉंग्रेस पार्टी है किया ये सवाल उठता है और इस सवाल का जवाब मैं रोज अपने आपको देने की कोशिश करता हूँ रोज उस सवाल के जवाब को इंप्रूव करने की कोशिश करता हूँ लोग कहते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी गरीबों की पार्टी है किसानों की पार्टी है मजदूरों की पार्टी है ये बात सही है मगर सच मुच में कॉंग्रेस पार्टी किसकी पार्टी है वो गांदी जी ने कहा था और गांदी जी ने एक बार एक वोट उनका है जिसमें उन्होंने कहा कि देखो लाइन के अंत में कौन खड़ा हुआ है देखो देश में सबसे कमजोर कौन है और अगर जो तुम कर रहे हो उससे उस कमजोर व्यक्ती को फाइदा हो रहा है तो उसका मतलब कॉंग्रेस पार्टी है कुछ महीने पहले आप पंक्ति के आखरी नमबर पे नहीं थे आज आप पंक्ति के आपनी नंबर में खड़े हुए आपके बनता है कि आपकी जो लडाई है जो लाइन के आपकी में खड़ा हुए उसकी जो लडाई है वो मेरी लडाई है इसलिए मैं यहाँ आया हूँ और जो कंग्रोस पाटी बात उठाती है तो सिर्फ स्टेंज से एक बार बोल कर घर नहीं जाती है अगर आपने मुझे यहाँ बिलाया है तो मैं आपके साथ यहाँ सिर्फ भाशन नहीं देने आया हूँ मैं आपके साथ खड़े होने आया हूँ और मैं अपने बाला नहीं हूँ जो आपने कहा बिल्कुल सही है अगर आपने आप 35 दिन आप खड़े रहे और आप एक साथ खड़े रहे अगर आपने एक साथ खड़े रहेंगे तो मैं आपको गैरंटी करके कह दूँगा कि आपका काम हो जाएगा उसको कोई रोप नहीं सकते और मैं यहाँ आपको बताने आया हूँ कि मैं ओपोजिशन में हूँ मेरे पास समय है मेरा जो भी समय है वो आपका समय है